हाँ जी, कैसे हो आप सब? मैं यहाँ पर आप देख लीजिए, मेरे मम्मी पापा यहाँ चले गए हैं यहाँ से। ये सामान था कुछ आ, उसकी भाई की हेल्प से उसने कहा कि वो कार में छुड़वा देगा, दो तीन चक्कर लगेंगे वरना। तो यहाँ पर मैं ले आई थी जो भी विहान बाबू का सामान था, मेरे पति की जितनी भी निशानी थी जो मेरे पास रखी हुई थी, मैं यहाँ पे ले आई थी। और मैं पहले ना दरवाज़ा बंद कर देती हूँ, क्योंकि आपको भी पता है ये ऊपर का मकान है और अगर मैं दरवाज़ा बंद नहीं करूँगी और गेट खुला रह गया ना तो विहान बाबू एकदम से ऊपर से ही, आप समझ रहे हो ना, तीसरी मंजिल है, सबसे ऊपर है और ना बाहर कमरे से निकलते ही सीढ़ियाँ हैं और इसीलिए ना मैं दरवाज़ा जितना वो बंद रखती हूँ। और ये देख लीजिए फ्रूट्स यहीं पर कल परसों लेकर आई थी और ये केले सड़ गए हैं, पूरे ख़राब हो गए हैं, क्योंकि ना केले ना वो वाले लेकर आए थे हम लोग, जो वो नहीं होते, क्या बोलते हैं उसको, जो पहले से ही पके हुए थे, थोड़े से कच्चे केले लेकर आए ना तो वो ख़राब नहीं होते। और फ्रिज जब से आया है तब से इसकी सफाई नहीं हुई है, ऊपर वाले फ्रिज में ना बर्फ़ जम गई है। और यहाँ मैं देख रही थी क्या क्या सामान रखा है और अब चॉकलेट वगैरह तो मैं दोबारा नहीं बनाऊँगी। देखो पहले बनाई थी, कितना टाइम हो गया अभी तक वही ख़त्म नहीं हुई। रायता परसों मम्मी आए थे, कल परसों ही आए थे तो बना के लेके आए थे, वो अभी तक यहाँ रखा हुआ है। और ये मौसमी भी मम्मी निकाल के ले आए थे तो फ्रिज में रखी हुई थी। तो यहाँ पे अरबी रखी हुई थी। तो अभी मैं विहान बाबू के साथ यहाँ पर आ गई हूँ। मतलब <coughs> सॉरी, मेरा ना पता है क्या हुआ, कल ना मेरे को थोड़ी लाइफ में ना टेंशन हो रखी थी, तो उस टेंशन टेंशन में ना मेरे पास ना वो चॉकलेट रखी हुई थी, वो नहीं होती डार्क चॉकलेट, उसका पूरा पैकेट रखा था मेरे पास चार सौ रुपये का बड़े वाला, और मैं पूरा खा गई कल बैठे बैठे। और मैंने ना मेरी ना वो नहीं होती विजडम टीथ, अब उसमें दर्द होने लग गया है। वो मेरी अभी जाड़ भी भरवाई थी, उसका भी काम ख़राब मैंने कर लिया, मैंने केयर नहीं करी ना। तो जी विहान बाबू के साथ आ गई थी। मम्मी तो कह रहे थे कि आज उनको अपना बैंक में ना खाता खुलवाना है, तो कह रही थी मेरे को दे दे विहान, मैं लेके चली जाऊंगी, बाद में ले आऊँगी। पर आज मैंने ना साफ़ मना कर दिया, मैं बोलती नहीं, क्योंकि हर बार मेरे साथ यही चीज़ हो रही थी, क्योंकि ना मेरी भी कमज़ोरी है मेरा बच्चा, मेरा विहान, और ना मैं ऐसे नहीं रह सकती कि मैं अकेली इस घर में रहूँ और विहान बाबू वहाँ रहे, क्योंकि फिर ना मेरा मन वहीं पड़ा रहता है विहान में ही। मेरी जो सुख और शांति और मेरा सुकून है ना, वो मेरा बच्चे को देख के मुझे मिलता है। तो जहाँ मैं रहूँगी बच्चा वहीं रहेगा। तो मैंने आज मना कर दिया, मुझे पता था मैं बैंक में मम्मी के साथ विहान को भेज देती, दो तीन घंटे वहाँ लगते, विहान बाबू मेरी नज़रों से दूर रहता और मैं पूरे टाइम विहान के बारे में सोचती रहती। और उसके बाद भी क्या पता मम्मी फिर शाम को बच्चा देने आते, फिर मेरे को वापस उस घर में दोबारा जाना पड़ता। तो यहाँ मैं आपको सामान दिखा रही थी, यहाँ पे आटा रखा हुआ था और बर्तन में उस टाइम ये देखो सारा सामान उस टाइम मैं नया ही लेकर आई थी ना। देखो मुल्तानी मिट्टी का डब्बा मैं लेके आई थी दो ढाई महीने पहले और सिर्फ़ एक बार लगाया था। और यहाँ पे मेरे जो वो आर्टिफिशियल ज्वेलरी वगैरह है वो सब रखा हुआ है, सब कुछ फैला हुआ है, मैं मानती हूँ। आप भी कहोगे कि हाँ सब कुछ बिखरा हुआ है। तो क्योंकि अभी और भी सामान आ गया ना और पहले वाला भी उस दिन ढंग से सेट नहीं किया था। और यहाँ पे मैं अपनी सिलाई मशीन भी आज लेके आ गई हूँ। मतलब मैं वो वो चीज़ें ना आज अपनी ले आई जो जो मतलब मेरी ज़रूरत की थी, जिसकी मुझे ज़रूरत पड़ती, क्योंकि अभी तो कार में आ रही थी मैं। तो सिलाई मशीन ऐसा है, कई बार ना टांका लगाए, कोई कपड़ा फट जाए तो ज़रूरत पड़ती है एक लड़की को सिलाई मशीन की और मुझे सिलाई आती भी है तो मैं यहीं पर ले आई। तो यहाँ ना पता है क्या है, विहान बाबू ना बार बार ना <laughs> इसके आगे पीछे थोड़ा सा घूमना पड़ता है और ये वीडियो मतलब मेरे पास ना पहले की बनाई हुई वीडियो रखी हुई थी मतलब परसों की, कल की, जो भी मेरे लाइफ में हुआ है उसका ब्लॉग मेरे पास रखा था, पर मैंने वो नहीं डाला। मैंने कहा छोड़ो ना, लाइफ की नई शुरुआत करी है तो आज नया ही वीडियो बना देती हूँ मैं। और यहाँ पे ये मैं आपको सामान दिखा रही थी, बस इसमें ना एक छोटी सी मेरे पास टैची सी है, इसमें ना मेरी जितनी भी लिप ग्लॉस, लिपस्टिक सब कुछ है। बाबू आजा, इधर नहीं आते बेटा। आई नहीं बच्चे छोड़, मैं इसका क्या करूँ, मैं इसको एक सेकंड रुकिए <laughs> प्लीज़, आप समझिए। मैं ना, मेरा बाबू ना बहुत शरारती है, अब मुझे अकेली कोई बच्चा संभाल रही हूँ ना, ऐसा नहीं है मम्मी टाइम टू टाइम सब परिवार वाले चक्कर लगाते रहेंगे, आते रहेंगे, बच्चे को भी संभालते रहेंगे। तो यहाँ पे ना ये जो सिलेंडर रखा है ना, विहान बाबू बार बार ना वहीं जाता है। मैं उसको चार छः पाँच छः बार उठा के ले आई वहाँ से, और उसकी जो नोब है ना, जो सिलेंडर है, उसको निकालने की कोशिश करता है। और ये मेरे हस्बैंड का वो था, हेलमेट था। मैं याद के तौर पर ना ये ज़रूर लाई थी, एक हेलमेट ले आई थी, क्योंकि ना मेरे को ना सनी में ना मतलब जब भी वो घर से जाते थे आते थे बाइक पे सिर्फ ये हेलमेट सर पे पहने हुए मेरे को दिखते थे वो। ये तो मेरे लिए ना ये उनकी एक बहुत ही प्यारी एक होता नहीं निशानी थी। और ये देखिए मैं ना टॉर्च भी ले आई थी, पापा जी ले आए थे, क्योंकि ना यहाँ पे इन्वर्टर नहीं है, तो इन्वर्टर ना होने की वजह से बाई चांस रात को लाइट चली जाए तो फिर क्या करे ना बंदा, इसीलिए एक टॉर्च होनी ज़रूरी थी, तो टॉर्च ला के रख रखी थी। और यहाँ देखो विहान बाबू, ओ ले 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 बच्चे, ये ले, ये डब्बा ले ले। <laughs> अभी थोड़ा सा ना आज आप सोच रहे होंगे मैं इस कैमरे के सामने नहीं आई हूँ, कैमरे के पीछे बस आपको अपने कमरे की <laughs> वीडियो बना के आप सबके सामने पीछे से बात कर रही हूँ, क्योंकि ना मेरी अभी हालत ख़राब है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। शायद या तो मेरा आज आज ना मेरी कोई भी वीडियो नहीं आती, फिर भी मैंने कहा नहीं मैं अपनी एक वीडियो डाल देती हूँ, क्योंकि ये मेरा काम है, मेरी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो चाहे मतलब इसीलिए मैंने सिर्फ दस मिनट में फ़टाफट ये वीडियो बनाया है। बस अभी देख लो, अभी घर पहुँची थी यहाँ पे, तो मैं कहा चलो मैं अपना कमरा दिखा देती हूँ आपसे। और मैं ना कैमरे के पीछे आपसे इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि मेरी हालत ऐसी ख़राब हो रखी है। मैं कल रात पूरी रात मेरी ऐसे ख़राब गई। एक सेकंड बेटा, नहीं नहीं बेटा ऐसे नहीं करते बच्चे।
तो यहाँ पे आप सामान देख लीजिए, मैं कुछ बैग ना उठा लाई पैकिंग करके और आप ये सोच रहे होंगे इन बैग में क्या है तो मेरे कुछ लहंगे रखे हुए थे तो वो भी मैं इसमें डाल लाई थी। मतलब मेरे को, मैं ले ही आई ऑलमोस्ट चीज़ें ले आई। कल को यहाँ से अगर वो दूसरा वाला घर है जो मतलब जिसका भी मैं डाउन पेमेंट का मेरा काम चल रहा है तो उसमें अगर शिफ्ट होना पड़ा तो वहाँ पे मम्मी पापा जी रह लेंगे, मैं अपना यहीं किराए पे रह लूँगी। तो यहाँ पे मैं देख रही थी, भगवान जी को भी देख रही थी बस। और यहाँ पे मेरा आप कमरा भी देख लीजिए। और ये गुड्डा है ना, यहाँ सनी ने मेरे को वैलेंटाइन डे पे गिफ्ट किया था। बस ये कुछ गिफ्ट्स थे। और पता है मैं अभी अभी मैं बताऊँ आपको मैं क्या कर रही हूँ, मैं फिर से मेरा विहान बाबू आ गया है सिलेंडर के पास। बाबू ऐसे ना करते, मैं क्या करूँ। एक तो ना मेरा सिलेंडर इतना छोटा है, इसका हाइट के बराबर है, और इसको ना छोटे बच्चे को जिद्दी सी हो जाती है किसी चीज़ की कि नहीं वहीं जाना है तो वहीं जाना है। और जब से मैं इस घर में विहान को लेके आई हूँ ना, ये हमेशा क्या करता है, रसोई में घुसता है सबसे पहले। और ये जगह, ये जो जगह दिख रही है ना आपको, यहाँ पे जाके ये इसकी नोक निकालता है। कहीं ऐसा ना हो ना कभी कोई बड़ा हादसा हो जाए, मेरा ध्यान ना हो। क्या है? ऐ? और एक ना मैंने यहाँ पे ना बालकनी खोल रही थी, मेरे को पता नहीं क्यों आ, मैं ना जैसे थोड़ा सा भी सीढ़ियाँ चढ़ती हूँ, मेरे ना सांस लेने में थोड़ी सी तकलीफ़ सी होने लग जाती है। अभी भी देख लो विहान को मैं ना अभी आ, आप तो वीडियो देख रहे हो, ये बार बार उधर जा रहा था, उठा के लेके आई हूँ, अब कुर्सी पे बैठी हूँ। मतलब अभी थोड़ा सा आप समझिए, छोटे बच्चे के साथ हूँ तो अभी थोड़ा सा आपसे सुकून से बात नहीं कर पा रही हूँ। एक होता है ना तरीके से बात करना, शांत मतलब अकेले में बात करने का फ़र्क होता है, पर कोई बात नहीं, मैं धीरे धीरे सीख जाऊँगी, मैनेज कर लूँगी कैसे छोटे बच्चे को संभालते हैं, कैसे उसका काम किया जाता है। अभी ये वीडियो बना रही थी ना उस टाइम यहाँ ने पोटी भी कर दी थी, तो मैंने इसके पोटी वगैरह साफ़ किया। करने के बाद आज सुबह इसको नहला के लेकर आई थी। मतलब मम्मी कह रहे थे यहीं छोड़ दे बच्चा, मैं नहला ले आऊँगी। मम्मी ऐसे बोल देते हैं लेकिन फिर लेकर नहीं आते हैं। फिर मैं तीन तीन घंटे अपने बच्चे के बिना मैं तरस जाती हूँ देखे बिना। तो मैं कहा मैं अब एक मुझे कठोर फैसले लेने पड़ेंगे अब माँ के रूप में, तो अब मैं वो ले रही हूँ। और यहाँ पे देखिए, अभी आप मेरे को पता है बोलोगे सारा सामान बिखरा हुआ है, कैमरे के सामने भी मैं नहीं आई हूँ अभी आप सबके सामने। तो ये गुड्डा था, सामान था। अरे बाबू मत कर मेरे बच्चे, मत कर बेटा, ऐसे काम मत कर ना मत कर। और ये मेरी अलमारी भी आप देख लीजिए, सामान कभी उधर से इधर गया, इधर से उधर गया। ये जो कपड़े थे, जब से मेरी यहाँ पे इस घर में मैं आई हूँ ना, आपने ना मुझे कभी देखे ही नहीं वो कपड़े पहनते हुए जो मैं पहले पहनती थी ना, बस पजामे टी शर्ट में ही घूमती रहती हूँ। बच्चे आ जा मेरे मुन्ना, तू आ जा मेरे बच्चे, मेरे राजा बेटा आ जा, है ना जी। और अभी पता है मैं क्या करूँगी थोड़ी देर में, और क्या, अरे मेरा ना दिमाग ऐसा हो रखा है, मेरी अलमारी अभी खुली पड़ी थी और मेरे को ऐसे दिमाग में आया यार ये अलमारी किसने खोली मेरी। फिर मुझे ध्यान आया कि अभी वीडियो बना रही थी तो मैंने ही तो अलमारी खोली थी। और ये देखो विहान बाबू फिर से अपनी उसी जगह पे पहुँच गया जहाँ पे मैं इसको सोचती हूँ ना ये ना जाए ना जाए। तो मुझे आज मेरा ना तबीयत अभी ठीक नहीं है, मुझे ना मतलब मैं कैमरे के सामने आ, आ नहीं पा रही हूँ अभी। क्यों नहीं आ पा रही हूँ ऐसे क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मुझे अभी थोड़ा सा ना हिम्मत जुटानी है, क्योंकि ऐसा ना जब आप इतने स्ट्रॉन्ग फैसले लाइफ में लेते हो ना तो आप ना अंदर से ना एक लड़ाई लड़ रहे होते हो, एक बैटल होती है जो आपकी लाइफ में चल रही होती है। आप सोच रहे होते हो कि आपने क्या फ़ैसला सही लिया, क्या गलत लिया, अगर लिया है तो अब इसके बाद आप आगे आप क्या फ़ैसले लोगे, अपने बच्चे को कैसे संभालोगे, छोटे बच्चे के साथ कैसे ज़िंदगी निकालोगे अकेले। तो ऐसे सौ क्वेश्चंस होते हैं आपके दिमाग में चलते रहते हैं और इसी वजह से अभी मेरी लाइफ थोड़ी गड़बड़ा रखी है, बस यही कह रही जी। आप मेरी अभी हालत देख सकते हो, मेरा चेहरा देख सकते हो, मैं मेरे चेहरे पे क्या जो चिंता है, जो टेंशन है, जिस चीज़ से मैं अभी गुजर रही हूँ, आपको मेरे चेहरा देख के समझ आ जाएगी। तो अब मेरे को ना अभी पूरा घर सेट करने में, तरीके से सब कुछ ठीक करने में कम से कम तीन दिन लग जाएंगे, क्योंकि मेरी अभी हालत ऐसी है ही नहीं। मैं पूरी रात ना ठीक से ना तो मैं सो पाई हूँ ना, अब मेरे को पता है अभी थोड़ा बच्चे को भी मेरे को संभालना है और साथ ही साथ क्या बता रही थी मैं, हाँ अपने आप को फिर से जोड़ना है। थोड़ी देर मैं आराम करूँगी, आज तो मेरे में बिल्कुल हिम्मत नहीं है, मुझे आराम करना पड़ेगा। उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें फिर से ठीक होंगी, होंगी ठीक होंगी, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा उन चीज़ों को ठीक होने में। चलिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, बाय बाय, टेक केयर।